Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, Rajasthan का Seat Matrix आ चुका है, यानी राउंड वन रिपोर्टिंग के बाद में कितनी सीटें वैकेंट रही हैं, ये Seat Matrix जारी हो गया है। और इस बार ये देखने में आया कि बहुत ही कम सीटें second राउंड के लिए वैकेंट होके आई हैं। मैं आपको इस वीडियो में पूरा एनालिसिस बताऊँगा कितनी सीटें आई हैं, पिछली बार कितनी सीटें आई थी और इन सब सीटों को देखते हुए क्या Cutoff रह सकती है second राउंड की कैटेगरी वाइज, तो इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले Seat Matrix देख लेते हैं हम। तो इस बार टोटल 384 सीट्स वैकेंट होके आ रही हैं सभी कैटेगरी में government कॉलेजेस के लिए। अगर मैनेजमेंट seat की बात करें तो इसमें टोटल जो सीटें हैं वो 99 सीट्स वैकेंट होके आ रही हैं मैनेजमेंट में, तो ये बहुत ही कम है। अगर पिछली बार का रेशियो देखा जाए तो मैं आपको यहाँ पर सारा का सारा सब कुछ बता देता हूँ यहाँ। तो government seat की एक बार हम बात करते हैं तो टोटल first round में 2024 में जो सीटें थी, इस बार first round में जो सीटें आई थी वो 2071 सीट्स आई थी टोटल। अब इसमें जो वैकेंट होके आ रही हैं second राउंड के लिए वो 384 सीट्स ही आ रही हैं, ओनली इतनी सीटें ही आ रही हैं, यानी कि जो vacant seat है वो सिर्फ 18.50% ही आ रही हैं। 18% seat वैकेंट होके आ रही हैं, जो पिछली बार की बजाय इस बार बहुत ही कम रेशियो है। अगर 2023 की देखी जाए तो first round में 2058 सीट्स आई थी टोटल, second राउंड में वैकेंट 595 सीट्स आ गई थी, 595 सीट्स आ गई थी। तो ये जब टोटल आई थी सीटें, ये 29% seat वैकेंट होके आई थी। अगर इससे प्रीवियस ईयर का देखा जाए तो उस समय 35% seat वैकेंट होके आई थी, यानी कि हर साल जो सीटें वैकेंट होके आ रही हैं वो बहुत ही कम आ रही हैं। लेकिन अब की बार तो ये एक तरीके से काफी ज्यादा सीट्स ऑक्यूपाई हो गई हैं, स्टूडेंट ने काफी ज्यादा रिपोर्टिंग की है, यानी कि सिर्फ 18.50% seat वैकेंट होके आई है, जबकि पिछली बार 29% seat वैकेंट होके आई थी। तो ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है 2023 और 24 में seat वैकेंट होके आने में Rajasthan स्टेट में। अब बात करें पेमेंट seat की, तो payment seat total first round के लिए 799 सीट्स आई हैं और इसमें वैकेंट होके टोटल 92 सीट्स वैकेंट होके आई हैं मैनेजमेंट यानी पेमेंट seat के लिए, और ये है ग्यारह परसेंट, ग्यारह पॉइंट पचास परसेंट, eleven point fifty percent seats ही वैकेंट होके आ रही हैं, जबकि पिछली बार टोटल 781 सीट्स आई थी first round में और second राउंड में वैकेंट होके 261 सीट्स वैकेंट होके आ गई थी, जो 33% का रेशियो था। इन सबको देखते हुए, क्योंकि इतनी ज्यादा रिपोर्टिंग हुई है Rajasthan स्टेट के first round में इस बार, इन सबको देखते हुए Cutoff second round की काफी हाई रहेगी।
जो डाउन जानी थी वो इतनी ज़्यादा डाउन नहीं जाएगी। तो मैं आपको यहाँ पर एक बार यहाँ कैटेगरी वाइज Cutoff बता देता हूँ। तो कैटेगरी वाइज Cutoff यहाँ पर हम देख लेते हैं कौन सी कैटेगरी में क्या Cutoff रही है। तो कैटेगरी वाइज Cutoff अगर हम देखें तो इसमें यूआर कैटेगरी के लिए मैं यहाँ आपको मार्क्स बताऊँगा। यूआर कैटेगरी के लिए government में 667 Cutoff रह सकती है, जो first round में 669 थी। ये सिर्फ़ दो नंबर ही डाउन आने की पॉसिबिलिटी है। ओबीसी कैटेगरी की government seat की अगर हम बात करें तो 666 मार्क्स यानी कि जनरल कैटेगरी से एक मार्क्स ही डाउन आने की पॉसिबिलिटी है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की जनरल कैटेगरी से दो मार्क्स डाउन आएगी 664 आ सकती है। एमबीसी की 651, एससी की 590, एसटी की 574 और एसटीए की 436 आ सकती है। यहाँ एमबीसी कैटेगरी में Cutoff थोड़ी डाउन जा सकती है, ये Cutoff डाउन जा सकती है तो ये 649 या 48 तक भी जा सकती है एमबीसी कैटेगरी में। अब पेमेंट seat की बात करें तो यूआर कैटेगरी में 634 Cutoff जाने की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि second राउंड में काफ़ी ज़्यादा, first round में काफ़ी ज़्यादा ज्वाइनिंग हो गई है, इसलिए second राउंड में seat वैकेंट होके आने की पॉसिबिलिटी बहुत ही कम है। इसलिए जो first round में Cutoff रही थी 634, वही मार्क्स Cutoff रहने की पॉसिबिलिटी है। रैंक में थोड़ा बहुत 100-200 रैंक का ही फ़र्क पड़ेगा, इतनी ही रैंक डाउन आएगी। ओबीसी कैटेगरी में 633, ईडब्ल्यूएस में 628, एमबीसी में 596, एमबीसी में 590 तक भी जा सकता है, एससी कैटेगरी में 583 तक ये Cutoff जा सकती है पेमेंट seat के लिए। हालाँकि थर्ड राउंड में पेमेंट seat की Cutoff काफी डाउन आएगी, क्योंकि यहाँ पर जो एनआरआई की सीटें हैं वो कन्वर्ट होके आती हैं, वो मैनेजमेंट में कन्वर्ट होती है हर एक कैटेगरी में, इसलिए यहाँ पर थर्ड राउंड में पेमेंट seat की जो Cutoff है वो थोड़ी सी डाउन जाएगी। तो ये मैंने आपको बता दिया है। इस वीडियो का सारांश फिर मैं आपको एक बार बता देता हूं कि first round में इस बार Rajasthan स्टेट में बहुत ही ज्यादा रिपोर्टिंग हुई है पिछले साल की बजाय, और second राउंड की Cutoff हाई रहने की पॉसिबिलिटी है, और ये second राउंड की Cutoff है जो मैंने आपको कैटेगरी वाइज प्रेडिक्ट की है। तो ये जानकारी थी Cutoff के बारे में और Seat Matrix के बारे में। बाकी जैसे ही अपडेट मिलेगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूँगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।